हमें राजदूत पर अब भरोसा नहीं है। हमने उनकी ओर से इस तरह के व्यवहार की उम्मीद नहीं की थी। यह कहना था सुप्रीम कोर्ट का, जब इटली के राजदूत डेनियल मैंसिनी अपने ही हलफनामे से मुकरने के बाद देश के सर्वोच्च न्यायालय में पहुँचे। केरल के दो मछुआरों की हत्या के आरोपी दो नौसैनिकों को इटली जाने की इजाज़त तब मिली थी जब इटली के राजदूत ने कोर्ट को वापसी का लिखित आश्वासन दिया था। कोर्ट ने नौसैनिकों को चार हफ़्ते के लिए इटली जाने और मतदान कर वापस आने की इजाज़त दी थी। मैंसिनी के वकीलों का दावा है कि राजनयिक पर रोक आदेश अवैध है, क्योंकि राजनयिक संबंधों से जुड़ी वियना संधि 1961 के अनुच्छेद 29 के अनुसार राजनयिकों को किसी भी प्रकार की गिरफ्तारी या हिरासत से छूट प्राप्त होती है। इस तर्क पर सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि कोर्ट में लिखित आश्वासन और हलफनामा देकर राजदूत ने स्वयं को भारतीय न्याय प्रणाली के अधिकार क्षेत्र में शामिल कर लिया। लिहाजा मामले के विचारण का पूरा अधिकार न्यायालय को है। इस मामले पर विदेश मंत्रालय का कहना है कि कोर्ट के निर्देशों का पालन किया जाएगा।
You are aware of the developments today in the Supreme Court, and uh, we, as officers of the Government of India, are bound by the directives of the court on this matter, and we will abide by them.
इटली के नौसैनिकों के भारत वापसी का मुद्दा तब गरमाया जब पिछले सप्ताह इटली ने भारत को सूचित किया कि वो अपने नौसैनिकों को भारत वापस नहीं भेजेगा। नौसैनिकों को इटली जाने की इजाज़त सुप्रीम कोर्ट ने दी थी, लिहाजा सुप्रीमकोर्ट ने ही इटली के राजदूत मैंसिनी के ही भारत छोड़ने पर रोक लगाते हुए उन्हें सोमवार को अपना पक्ष रखने का आदेश दिया था। मामले की सुनवाई अब 2 अप्रैल को होगी। विकास सारथी की रिपोर्ट, DD News, दिल्ली।